हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का RAHUL ACADEMY पर। आज हम आपके यूपी जीके से महत्वपूर्ण 50 क्वेश्चन करेंगे, जो कि आपके आने वाले उत्तर प्रदेश पुलिस या आपके आर ओ ए आर ओ के एग्जाम में बहुत ही ज़्यादा मदद मिलेगा। अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो नीचे Telegram का ग्रुप दिया गया है, वहां से ज्वाइन होकर इसका पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए आइए शुरू करते हैं। देखिए आपका पहला क्वेश्चन दे रहा है कि उत्तर प्रदेश का राजकीय पक्षी क्या है, तो आपका सारस है। अगला क्वेश्चन है कि अब तक उत्तर प्रदेश में कितनी महिलाएं मुख्यमंत्री रही हैं, तो दो महिलाएं मुख्यमंत्री रह चुकी हैं। अगला क्वेश्चन है कि गौतम बुद्ध नगर जिले का मुख्यालय है, तो आपके नोएडा में है। इसके आगे देखिए, इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन है कि उत्तर प्रदेश विधानसभा के प्रथम अध्यक्ष कौन थे, तो पुरुषोत्तम दास टंडन जी थे। अगला क्वेश्चन है कि बीबी गिरी राष्ट्रीय श्रम संस्था स्थित है, तो आपके नोएडा में स्थित है। अगला क्वेश्चन है कि मोतीलाल नेहरू बाल संग्रहालय स्थित है, तो आपके लखनऊ शहर में स्थित है। इसके आगे आपका देखिए अगला क्वेश्चन दे रहा है कि उत्तर प्रदेश कृषि अनुसंधान परिषद स्थित है, तो आपका लखनऊ में स्थित है। इसके आगे आपका देखिए आठ नंबर क्वेश्चन दे रहा है कि भारतीय दलहन शोध संस्था स्थित है, तो यह आपका कानपुर में स्थित है। अगला क्वेश्चन है कि उत्तर प्रदेश में अधिकतम क्षेत्रफल वाला जनपद कौन सा है, तो आपका, आपका लखीमपुर खीरी है। अगला क्वेश्चन है कि 2011 के अनुसार प्रदेश में पुरुष साक्षरता दर कितनी है, तो 77.3% है। इसके आगे देखिए, इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन है कि 2011 के अनुसार राज्य में शिशु लिंगा अनुपात कितना है, तो 902 है। अगला आपका क्वेश्चन है कि जनगणना 2011 के अनुसार उत्तर प्रदेश का सर्वाधिक साक्षरता वाला जिला कौन सा है, तो आपका गौतम बुद्ध नगर है। इसके आगे देखिए, इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन है कि उत्तर प्रदेश का सांस्कृतिक केंद्र कौन सा है, तो उत्तर प्रदेश का सांस्कृतिक केंद्र आपका प्रयागराज है। अगला क्वेश्चन है कि कर्मा किस क्षेत्र का लोक नृत्य है, तो यह आपका सोनभद्र का लोक नृत्य है। इसके आगे आपका देखिए अगला क्वेश्चन दे रहा है कि ताज महोत्सव किस महीने में मनाया जाता है, तो ताज महोत्सव आपका फरवरी माह में मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन है कि सैयद सलार मेला कहाँ लगता है, तो सैयद सलार मेला आपका बहराइच में लगता है। अगला क्वेश्चन है कि चरकुला प्रमुख लोक नृत्य है, तो चरकुला प्रमुख लोक नृत्य आपका ब्रज क्षेत्र का है। अगला आपका क्वेश्चन है कि उत्तर प्रदेश में वर्षा के समय गाया जाने वाला लोकगीत कौन सा है, तो वर्षा के समय आपका जो लोकगीत गाया जाता है उसका नाम है आपका कजरी। अगला क्वेश्चन है कि आगरा शहर की स्थापना किसने की थी, तो सिकंदर लोदी के द्वारा किया गया था।
अगला क्वेश्चन है कि चौरा चौरी किस जिले में स्थित है? तो यह आपका गोरख गोरखपुर नामक जिले में स्थित है। इसके आगे आपको देखिए अगला क्वेश्चन दे रहा है कि जौनपुर शहर की स्थापना किसने की थी? तो जौनपुर शहर की स्थापना आपका फिरोज शाह तुगलक के द्वारा किया गया था। किस नगर को भारत का सिराज कहा जाता है? तो जौनपुर शहर को कहा जाता है। इसके आगे आपका देखिए अगला क्वेश्चन दे रहा है कि लॉर्ड कॉर्नवालिस की कब्र स्थित है, तो लॉर्ड कॉर्नवालिस की कब्र आपका गाजीपुर में स्थित है। अगला क्वेश्चन है कि गुरु गोविंद सिंह स्टेडियम कॉलेज स्थित है, तो यह आपका लखनऊ में स्थित है। अगला क्वेश्चन है कि विख्यात भारत माता मंदिर स्थित है, तो विख्यात भारत माता का मंदिर आपका वाराणसी में स्थित है। इसके आगे आपका देखिए अगला क्वेश्चन दे रहा है कि बहु बेगम का मकबरा कहाँ स्थित है? तो बहु बेगम का मकबरा आपका अयोध्या में स्थित है। और अयोध्या किस नदी के किनारे स्थित है? तो अयोध्या आपका सरयू नदी के किनारे स्थित है। अगला क्वेश्चन है कि वाराणसी स्थित वर्तमान विश्वनाथ मंदिर का निर्माण कराया था, तो आपके रानी अहिल्याबाई के द्वारा कराया गया था। अगला क्वेश्चन है कि अमीर खुसरो का जन्म हुआ था, तो अमीर खुसरो का जन्म आपके कासगंज नामक स्थान पर हुआ था। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन है कि गौतम बुद्ध का जन्म कहाँ पर हुआ था? तो गौतम बुद्ध का जन्म आपके लुम्बिनी में हुआ था हुआ था। और लुम्बिनी कहाँ पर पड़ता है? तो लुम्बिनी आपका नेपाल में पड़ता है। अगला क्वेश्चन है कि किसे हिंदी खड़ी बोली का जनक कहा जाता है? तो अमीर खुसरो को कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है कि बनारस हिंदू विश्वविद्यालय का शिलान्यास किसके द्वारा किया गया था? तो मदन मोहन मालवीय जी के द्वारा किया गया था। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन है कि उत्तर प्रदेश का क्षेत्रफल विश्व के कुल क्षेत्रफल का कितना है? तो विश्व के कुल क्षेत्रफल का आपका सात दशमलव तीन परसेंट है। कितना है? तो सात दशमलव तीन परसेंट है। अगला क्वेश्चन है कि भारतवर्ष में प्रथम कृषि विश्वविद्यालय की स्थापना की गई थी, तो आपके पंतनगर में किया गया था, जो कि आपके उत्तर प्रदेश में पड़ता है। अगला क्वेश्चन है कि उत्तर प्रदेश की सबसे लंबी नहर कौन सी है? तो वह आपकी शारदा नहर है। इसके आगे आपका देखिए अगला क्वेश्चन दे रहा है कि माता टीला परियोजना किस नदी पर स्थित है? तो यह आपका बेतवा नदी पर स्थित है। अगला क्वेश्चन है कि भारत के किस राज्य में सर्वाधिक सिंचाई नलकूप से होती है? तो वह आपके उत्तर प्रदेश राज्य में ही होता है। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन है कि उत्तर प्रदेश में सबसे ऊंचा बांध कौन सा है? तो उत्तर प्रदेश का सबसे ऊंचा बांध आपका रामगंगा है। अगला क्वेश्चन है कि गोविंद बल्लभ पंत सागर अवस्थित है, तो यह आपका सोनभद्र जिला में स्थित है। अगला क्वेश्चन है कि रानी लक्ष्मीबाई बांध स्थित है, तो यह आपका बेतवा नदी पर स्थित है। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन है कि ओबरा जल विद्युत केंद्र किस नदी पर बनाया गया है? तो यह आपका रिहंद नदी पर बनाया गया है। राज्य का पहला तैरता सौर ऊर्जा संयंत्र बनाया जा रहा है, तो यह भी आपका रिहंद बांध पर बनाया जा रहा है। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन है कि बखीरा पक्षी विहार स्थित है, तो यह आपका संत कबीर नगर में स्थित है। इसके आगे आपका देखिए अगला क्वेश्चन दे रहा है अगला आपका क्वेश्चन है कि उत्तर प्रदेश में कोयला के भंडार पाए जाते हैं तो आपके सिंगरौली क्षेत्र से पाया जाता है, यानी कि सिंगरौली क्षेत्र में पाया जाता है। इसके आगे आपका देखिए अगला क्वेश्चन दे रहा है कि प्रदेश का सर्वाधिक विस्तृत पक्षी विहार है तो वह आपका लाख बहोसी पक्षी विहार है। अगला क्वेश्चन है कि उत्तर प्रदेश में इंदिरा गांधी नक्षत्रशाला कहाँ स्थित है तो यह आपका लखनऊ में स्थित है। अगला क्वेश्चन है कि आर्यभट्ट नक्षत्रशाला स्थित है तो यह आपका रामपुर में स्थित है। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन है कि उत्तर प्रदेश में भारतीय सूचना प्रौद्योगिकी संस्था स्थित है तो यह आपका प्रयागराज में स्थित है। अगला क्वेश्चन है कि उत्तर प्रदेश में जवाहर तारामंडल अवस्थित है तो यह भी आपका प्रयागराज में स्थित है। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन है कि अगरिया जनजाति निवास करती है तो अगरिया जनजाति आपका सोनभद्र जिले में निवास करती है। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन है और आज का लास्ट क्वेश्चन भी है कि कर्मा किसका लोक नृत्य है तो कर्मा आपका खरवार जनजाति का लोक नृत्य है। और खरवार जनजाति कहाँ पाई जाती है तो ये आपके खास करके सोनभद्र और आपके बलिया वाला क्षेत्र में हमें देखने को मिलता है। तो आज हमने आपके उत्तर प्रदेश जीके से महत्वपूर्ण पचास क्वेश्चन लगाए, जो कि आपके आने वाले किसी भी एग्जाम में बहुत ही ज़्यादा मदद मिलेगा। अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो नीचे Telegram का ग्रुप दिया गया है, वहाँ से ज्वाइन होकर इसका पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। तो चलिए आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।